Hi guys, welcome to commerce classes by Sakshi. आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एचपीएससी पीजीटी लेक्चरर की जो पोस्ट आई हुई है उसके लिए कॉमर्स की क्वेश्चन सीरीज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। आपकी पहली कॉमर्स की क्वेश्चन सीरीज है। इसके अंदर आज हम बात करने वाले हैं टाइप ऑफ warehouses के बारे में। एनवीएस 2022 का भी जो एग्जाम हुआ है उसके अंदर भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। 2014 पीजीटी का एग्जाम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन आया था। और 2018-19 समवेयर केवीएस में, एनवीएस में, एचपीएससी में हर जगह ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो हम बात करते हैं टाइप ऑफ warehouses की। वेयर हाउस क्या होता है? Warehouse is a place used for the storage and safe custody of goods. कि वेयर हाउस का मतलब क्या है? एक प्लेस होता है जहां पर कोई भी मैन्युफैक्चरर है, बिजनेसमैन है, अपनी गुड्स को स्टोर करता है जब भी रिक्वायरमेंट हो, डिमांड हो मार्केट में, ताकि वो अपनी गुड्स की एडिक्वेट सप्लाई कर सके। तो warehouse is a place used for storage and safe custody of goods. Warehouse enable businessman to carry on production throughout the year, ताकि उसका प्रोडक्शन पूरा साल चलता रहे, and to sell their product whenever there is adequate demand. जैसे ही मार्केट में डिमांड आए, मैन्युफैक्चरर बिजनेसमैन अपने प्रोडक्ट की सेल कर सके। अब warehouses भी अलग-अलग टाइप के होते हैं। पहला है special commodity warehouse. Special commodity warehouse होता है जो कुछ स्पेसिफिक टाइप ऑफ कमोडिटीज के लिए बनाया जाता है। जैसे आपने देखा होगा पेट्रोल है, ऑयल है, इसको एक सिलेंड्रिकल स्टोरेज टैंक में स्टोर किया जाता है, ताकि ये यानी कि ये प्रोडक्ट की सेफ्टी के कारण से ही अलग-अलग टाइप के वेयर हाउस बनाए जाते हैं। जैसे कॉटन है, कॉटन को अलग तरीके के, ए, वेयर हाउस में स्टोर किया जाता है, जिससे शॉर्ट कर, शॉर्ट सर्किट ना हो, आग लगने से सारी की सारी कॉटन वेस्ट ना हो, खराब ना हो। तो ये स्पेशल कमोडिटी warehouses होते हैं। दूसरा है public warehouse. Public warehouse होता है पब्लिकली ये सभी के लिए ओपन होता है। लाइक जो स्मॉल और मीडियम स्केल एंटरप्रेन्योर्स होते हैं, मैन्युफैक्चरर्स होते हैं, उनके पास अपने warehouses नहीं होते, तो वो क्या करते हैं, एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल या किसी एजेंसी के द्वारा ओपन किए गए हुए warehouses में अपनी जो है गुड्स को स्टोर करते हैं, उसको बोलते हैं पब्लिक वेयर हाउस। ये वेयर हाउस गवर्नमेंट की रूल रेगुलेशन के अंदर बनाए जाते हैं। उसके बाद है institutional warehouse. Particular institution like bank है, बैंक को अपने डॉक्यूमेंट स्टोर करने होते हैं, मनी स्टोर करना होता है, other functions other things store करनी होती है, तो बैंक अपने वेयर हाउस बनाते हैं। रेलवे, रेलवे क्या है, आपने देखा होगा पर्टिकुलर ट्रेन्स के अंदर भी क्या है, ट्रांसपोर्टेशन होता है, तो रेलवे भी क्या करता है, अपने warehouses बनाता है अलग-अलग स्टेशन पर, ताकि वो अपनी कंडक्ट कर सके एक्टिविटीज को। उसके बाद है bonded warehouses. Bonded warehouses होते हैं जैसे ही हम हमारा माल इंपोर्ट करते हैं, मान लीजिए फॉरेन कंट्री से हमने गुड्स इंपोर्ट की, तो उन गुड्स को स्टोर करने के लिए हमें जिन वेयर हाउस की रिक्वायरमेंट रहती है उसको कहते हैं बॉन्डेड वेयर हाउस।
क्योंकि अगर हम इंपोर्ट करके लाते हैं तो जो माल इंडिया में आया हमारे पास, जब तक उनके ऊपर हमने कस्टम ड्यूटी पे नहीं की, कस्टम ड्यूटी पे करने से पहले तक जो, जो माल जिस वेयर हाउस में स्टोर होगा उसको हम बॉन्डेड वेयर हाउस का नाम देंगे। तो ये उसके बाद हम अपना उस स्टोरेज उस स्टोरेज हाउस से निकाल करके हम मार्केट में ले जाएँगे। तो ये चार टाइप के हमारे वेयर हाउसेस थे। ठीक है, यहाँ आपके लिए क्वेश्चन ड्रॉ किया गया है, इस क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलना और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Thank you very much.